केंद बाजी यूनिट की एक धमा के दा शुरुवाद गोल्डन डा बैट्समेंग की गलती, फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंद बाज के नाम इदको साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट फड़ा साइम को संभलती खेलना होगा और पूशिश करनी होगी कि आंध तक ये नाबाद रहें बचे यहां पर गेंद बाज क्योंकि तेजगती से आई गेंद दूसरी गेंद दूसरी सफलता गेंद बाज इस ओन रोल इस गॉन जहां था फील्डर वही थमाया कैच फीस पर आए हैं नोगे लोगास अमीद्य यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा तरेंगे लुड लुड दाए हैं वो बावाई लुड लुडि लुड'? कि अबॉल कि अबॉल कि अबॉल कि अबॉल कि अबॉल किया एक और डॉट बॉल गेंद बास कि दो दो हाथ करने की मंचा से आए हैं मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम गेंद थोड़ी सी पुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारत ही हैं अच्छी गेंद को स्विंग करवाया इस गेंद को पढ़ने में पूरी तरहां से असमर्थ बल्लेबास एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्लेबाजी की टीम पर बोलर के सर के उपर से उड़ता हुआ ये बढ़िया शॉट कि फील्डरों गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रोड कि हवा में गेंद को भेजा है बहुत दूर भेजा है ये देकर जाएगी आधा दर्दन रन ओवर की समापती इस से बहतरीन अंदाज में संभव नहीं छे रन बोलर बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आक्रमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा फील्डिंग युनिट की बड़ी अपील लेकिन अंपायर ने नकार दिया नॉट आउट बनले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रुनिंग बट्वीन दे विकेट्ट्स दिशा खराब तो दशा खराब दिशा हीन गेंद है बहुत दूर थी ये गेंद कीपर रोकने में आ समर्थ गेंद बास के चहरे पे निराशा खाते में है चार रन बल्ला तो बहुत जोर से घुमाया लेकिन गेंद नहीं सिरफ हवा से हुआ समपर्क चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोड भी अब ये बात तो तह है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शॉट फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो फिल्डर और गेंद बास का चाताल मेल बढ़िया थ्रो पूरी तरह से छका दिया है बल्ले बास को एक्सलेंट इनिंग्स तर्गेट बहुत बड़ा नहीं है पिछ भी ज्यादा कठिन नहीं है अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बाक पूर बेसिक्स चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्ले बास तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बाक पूर बेसिक्स एक और साधारण सी कोशिश एक बाद फिर वाइड एक और एक्स्ट्रा गेंद बास के छक्के छुड़ा दिये छक्का जड़ दिया पहली गेंद पर छक्का इससे बहतर शुरुआ कहां है संभाव बल्ले बास जाबास वाइफाय चार रहा है एक और साधारण सी कोशिश एक बाद फिर वाइड एक और एक्स्ट्रा इसे कहते हैं खालिस लॉग एक के बाद एक और विकेट एक और सफलता के इंद बादी यूनिट के लिए आउट कोट क्या कर रहे हैं यह क्या सोच रहे हैं यह कैचिंग प्रैक्टिस है क्या अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है सटी गेंड डॉट गेंड करीब आखरी ओवर निरनायक ओवर तेज गेंड बाज है यह अब देखना यह है कि क्या साथ में थोड़ी स्प्रिंग भी कर सकते हैं बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है फ्री हून डिलिवरी देकर देखना है कैच मेहदवपूर्ण विकेट एक मेहदवपूर्ण समय लकुल साधारन बल्लेबासी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट इस नंबर पर ब्रेकिंग करते हुए देखते नहीं है हम उनको खेराज इनको बेसिक्स के साथ जुड़े रहना होगा लंबी पारी खेलनी होगी दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुके हैं गेंदबास एट्विक पर हैं फिलर कर रहे थे इंतजार गेंद गई उनकी जोली में बल्लेबास गया पैविलियन के तरफ अंते मोवर में बल्लेबास का मेहदोपूर सफलता फ़ड़ा सा इनको संफल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी अंत तक ये नाबाद रहे इस गेंद को ना तो पढ़ पाए ना जड़ पाए बढ़िया गेंद बढ़िया गेंद कोई रन नहीं प्रिजबार बड़े शॉट का प्रेयास खेल अपने अंतिम पड़ाव पर खूब सूरत ये शॉट खराब टाइमेंग संकट के बाद ये कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है नडाई की समाप्ती हो रही है यहां बैट्समें की समाप्ती हो चुकी है बल्लेबाजी क्रम में खासी उठा पटा लोर ओडर बल्लेबाज को टॉप ओडर में भेजना क्या बैटिंग ओडर को लंबा करना चाहते हैं कप्तान पहली गेंद बन गई आखरी गेंद खाते में एक रन भी नहीं गोल्डन डाक सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को महदवपूर्ण विकेट एक महदवपूर्ण समय पर झाल